अगर तुम इतनी ही सची हो इतनी ही अच्छी हो कि वह बजूर्ग महला कौन थी डीजे मी और बत्ती जो जगड़ा करें थे आपस में जिसको आइने में देखकर तुम रो लेती हो और बातरूम में जाकर तुम्हारी जो है यह जूती रो लेती है करने से पहले मैं आप लोगों से एक गुजारिश करना चाहती हूं थोड़ी सी बात करना चाहती हूं परसों वाला वीडियो जो है मैंने आप लोगों के साथ कहा था कि शेयर करना लेकिन मेरे कुछ वाइटी मेंबर ही ऐसे हैं फैमिली मेंबर की जिरों ने उस चीज़ को समझा और शेयर किया और आगे भी बोला कि हमें बताएं उसके बारे में लेकिन मुझे लगा कि ज़्यादा तर जो फैमिली मेंबर है वो इंटरस्टेड नहीं है तो मैंने वो टॉपिक तो वहां पे नहीं छोड़ा मैं अपने लेवल पे जहां तक काम कर सकती हूं मैं वो कर रही हूं ठीक है जी लेकिन आप लोगों की फर्स्ट पहली पसंद वो जूटी ही है और पुतन ही है तो चलिए इसी चीज़ को लेके फिर आगे बढ़ते हैं ज करें वीडियो को वाच करने की अच्छे से कम से कम 10 मिनट तो वाच कर लें जे आपके उपर डिपैंड है लेकिन कहना मेरा फर्स था तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट यहां पर यह कि जूटी की सारी को लेकर बहुत ज्यादा दमाल हो रहा है कि ऐसा क्या है जूटी जब सारी पैन करें तिनी सारे एपिसोड जो वह बना रही है लेकिन टाइटल वह कुछ भी रखती है उसमें वह चीज नहीं है लेकिन दूसरे दिन ही वह टाइटल जो है चेंज हो जाता है पर मोशनल वीडियो वाला टाइटल हो जाता है उसके उपर बात यह है कि जब तो यहां कि सोच में फर्क आया है वैसा इनके रहन सहन में भी फर्क आ चुका है ठीक है क्या कहीं यह डॉन टू अर्थ हो रहे हैं नहीं नहीं ऐसा नहीं है इनके लेवल में गिरावट आवी है ठीक है पर मोशनल वीडियो जो है वह अगर आप कर रहे हो तो उसमें जूट बोलने की क्या जुरत है उसके बाद फिर आप अपने ही वियर्स को थपड़ दे थपड़ पे थपड़ लगाते हुए नजर आते हो यह कहते हुए कि आप लोगों की वज़ा से आज मुझे रोना पड़ा वो भी कुंडी लगा कर नहीं तो कुंडी खोल के रो लेते उसमें इसकी कहते हैं ना बातरूम सिंगर तो सुना है लेकिन बातरूम में मुबाइल चला ना वह भी इतनी गर्मी में कोई पंका वंका भी नहीं कोई इतना बढ़िया वाला वाश्रूम भी नहीं जिसमें बैठके आप अपने सुख दुख जो है बैठके अराम से इस्तिमिनान स सोचते हो क्या अंदर को चीर्वियर रखी हुई है जांफिर आपने कुछ मतलब मेरे को यह पता है कि पोट के ऊपर बैठकर कुछ लोग जो है निवस्पेपर रीड करते हैं अदरवाइस उनको जो है समझ रहे हो ना कायम चुरन खाना पड़ता है कुछ लोग ऐसे हैं ले यही सेम कंडिशन है पुतन की पुतन की यही वाली कंडिशन रही थी अपने इन लोज के यहां पर ठीक है जी जानिकी नदनपुर में वो था कि सुबा से ही उसका सारा रूटीन जो सैट है वो जूटी करती थी जब पुतन जो है वाश्रूम में चली जाती थी फॉन के इस लेकिन आप जूट बोल के कर रहे हो तो बुराई इसमें है गलतियां इसमें डूंडी है आपकी अपनी ही वाइटी फैमिली में वाइटी फैमिली ने तो जहां पर रोने की बात थी मैंने अपनी जो अपनी वाइटी फैमिली है मैंने उनको मेंबर्स को बोला कि रोने की व परिटी लगते हो मां लगते हो सुन्दा लगती हो अच्छे कपड़ों में, परमोशनल वीडियो जो आप कर्रें आप एच्छे हो तो अगर कोई अच्छा बोल रहा है तो ठीक है दो अच्छा बोल अब खुदी तो उनसे बोलते हो कि कमेंट करके बताना जब वो कमेंट कर रहे हैं तो हर किसी की नजर सेम नहीं है अलग-अलग है वह अपने पॉयंट ओभी उससे तुम्हें लिक रहा है ठीक है नहीं है कोई भी गलती नहीं है कोई भी हल्की फूल की सो रुपे पचास रुपे की भी साड़ी जा सूट पहनने में किसी की भी कोई मतलब की कहते ना परसनेलटी जो है न वो डौन नहीं जाती है लेकिन रोना आपको उन बातों पर भी आया अगर किसी ने बोल दिया कि आप धंग से पहना करो तो इसमें कुछ गलत तो न पहनना इसी को कहते हैं कि प्रॉपर एक ब्लॉज और अच्छा पेटिक और अच्छे से पिनप की हुई साड़ी नहीं आती है पहनने तो जबरदस्ति किस चीज की है ठीक है कहीं आप दो तीन तीन हजार की जीन्स पहनते हुए नजर आते हो ठीक है कहीं आप ऐसे वाली पहर में आपके जो रिल्स बनाने में हेल्प करती है आप ही की महारानी और आपकी ही बेस्प्रेंड अब बात करते हैं बेस्प्रेंड पर भी जो की इनके जूट में पूरा-पूरा साथ दे रही है ऐसा में पहले भी आप लोगों को बोल चुकी हूं कि डीजे मी जो है उन अग्रेसिव हो जाती है वह एक्चुली में जो उसका असली फेस है वह ही है अग्रेसिव हो जाना बात बात पर बहुत जल्दी ही गुसा हो जाना एक दम से सामने वाले की इंसल्ट कर देना जैसा कि अभी बेस्प्रेंड की वह करती हुई नजर आ रही है बहुत सारे एपि निकाली है डीजे मी की और जहां पर गलती निकाली है बेस्ट्रेंट की और मोटू बीटिया तो भी यह साजिश करता है आपको क्या बोलें कि स्क्रिप्टिड ही सारे इनके एपरिसोड होते हैं और आपको कामरा नहीं आते हैं लेकिन यहाँ पर यहां नहीं कि जब तक परिवार वाले इन दो और भी ज्यादा मेंडरी डिस्टर्ब होती नजर आएंगी क्योंकि इनको अपने आगे कुछ भी मतलब कहते हैं अपने आगे किसी को यह कुछ नहीं समझती हैं यह बात जो है इनके उपर यह हो गई है और यही वह जूटी है जो कहती है दूसरों के हस्वें को यह भेजेंग आप लोगों के सामने आती है यह इसका अपना अलग से फंडा है इसके उपर हम लोग बात नहीं करेंगे लेकिन बात यहां पर यह हो रही है कि सोशल मीडिया पर गलत मैसिज जो है सुसाइटी में कनवे किया जा रहा है कि अपने बड़ों की इंसल्ट करो डॉलर कमाओ जी यही था कि डॉलर जो है वो पिद्दू से आ रहे हैं जिसमें आप लोगों को पता है कि इनका तो मतलब सारा गुजारा इसके ओपर था मैं पहले से कहती हैं आ रही हूं कि टिक टॉक बंद हो गई है और दुनिया में इतनों कुछ चल रहा है हमारे इंडिया में इतनों कु अधर आ रहा है लेकिन अभी जो रोने की असली वजा है वो यही है कि एक ब्रांट से यह बिल्कुल नीचे आ गई है इन सारियों की क्लेक्शन जो है आप लोगों के सामने ही श्यर हो रही है आप लोगों ने देखा ही है बिल्कुल ही मतलब आप अगर प्राइस के रिकॉर पुतन परी ने मौप पर ही एपिसोड बनाते हुए अपनी मधरीन लोग की इंसल्ड करी थी एक बजुर्ग महला की इंसल्ड करी थी क्योंकि इसका यही कहना है कि मुझ पर कोई नहीं बोलता पीट पिछे बोलते हैं तो इसका मतलब यही है कि तुमारी तो बाते होती होती हैं तो पीट के पिछे तुम भी अपनी कर लेती उन बजुर्ग महला की बात लेकिन अगर तुम इतनी ही सची हो इतनी ही अच्छी हो ब अपना पीस ओप माइंड जो है वो खोना नहीं चाहती इसलिए पीड के पिछ कोई कुछ भी बोले मुझे परवान नहीं है तो इसका मतलब यही है परवान नहीं तुमारा ब्रेनी नहीं है और जिस बजुर्ग महला की तुम बात करें थी वो कोई और नहीं है जूठी की बेस जाता है कि जब डिलिवरी टाइम होता है तो उस टाइम पे गुड सब लोगों के घर में अलग लग बात करते होंगे लेकिन यह जीज जो है पांच दिन सबके घरों में खिलाते होंगे जैसे की गुड और थोड़ा सा जैसे की ड्राइजिंजर को सुन्ड बोला जाता है व अर उसके अंदर की गंद्गी जो हो है और दूसरी बात है बछे को भी एक हैथ डूद मिलेगा उसके मिल्क फिर्ण पर काफी मतलग की अच्छा असर होगा काफी हैल्द व क्लेगburst मांगर नहीं नोवमबर डिमबर में बना ली जाते हैं पीस कट करके लिए रखे जाते हैं लेकिन उसमें वो सब चीज़ें जादा नहीं डाली जाती हैं लेकिन दिसमबर जनवरी फरवरी ये तीन मीने ऐसे होते हैं जिसमें आप खा सकते हो भरपूर सर्दी होती है पंजाम में ठीक है लेकिन मैं जून में नहीं खाई जाती लेकि बर बर के कटोरा खाया था पुत्त ने एक दूद के गलास के साथ अपने नंतनपुर में बैठकर अपने घर में जो एक्चुली मैं शुरू से कहते हैं हूं इसका वही अपना घर था पहले पुराने जमाने की जो औरते हैं वह मोटे होने के डर से क्या यह सब चीज़े खाती है और मां को भी उस टैम पे तंद्रूस रहना होता है उसके श्रीर को उस टैम पे जुरत होती है इन सब चीजों की है लेकिन जी पुत्तन का तो रागी अलग है यह तो गर्मियों में खाएंगे तुमने बनावाई भी थी और डीजे मी ने बनाई भी थी लेकिन एक आपका यह लोग थोड़ी से सबजी भी बनाएं जरासी वह भी दिखा देते हैं नहीं दिखाया जब मीनी यह पंजीरी बनाई वह क्यों नहीं दिखाई कम से कम एक हजार उपए से कम तो बनती नहीं है वह बनती है हजार उपए में ठीक है वह दिखा देती है आप वह चीजे आप तो उन त्यारियों के सताध मैं नंदनपूर जो नननोजी है क्षीन भी अपने ददिहाल वालों पर Γैसा कि आप लोगों ने देखा है वही नाक को कहते हैं चने चबवाएगा इनको क्योंकि जब बुलाती कैस कितना हां तक मचा रखा था उसने यह बरतन इदर से उदर फैंग लेकिन वह अपने बाप का बेटा है वह कुछ करके ही दिखाएगा अभी तक तो इनको समझ में नहीं आरी है तो चलिए इनको घर बस क्योंकि हम लोग खुश रहें तो वह भाईया खुशी ना तो आपको है ना ही आपकी वाइटी फैमिली को है ठीक है जी अब यहां पर बात कर लेते हैं पीस ओव माइंड जहां पर शांती की देवी बन गे थी ज्यान की देवी बनती हुई नजर आई थी पुत्तर ठीक है पुत्तन जो शांती की बात कर रही थी लेकिन पीछे इतनी अशानती थी पेले उनको एज़ुकेट कर लोआ ठोड़ा सा एजुकेट कर लोआ पेले उनको उनको बताएए कि शांती actually में कहते किसको है डीजे में और बत्ती जो जगडा कर रहे थे आपस में जो इतना लोडल वो बात कर रहे थे, शायद पुतन को वो समझ में नहीं आई, तो इसी रोनक के चक्कर में, पुतन जो है यहाँ डीजे गंज में आये, क्योंकि नंदनपुर में ऐसी रोनक के लगती नहीं है, इसी वजह से पुतन यहाँ आई है, इसी चीज को मिस कर रही थी, इसलिए पीस तो मैंड चाह रहे थी तो पुत्तन शेम ओन यू ठीक है तुम्हें शांति का मतलब नहीं पता है लेकिन तुम्हें अपनी शकल का पता जुरूर है जिसको आइने में देखकर तुम रो लेती हो और बातरूम में जाकर तुम्हारी जो है यह जूटी रो लेती है वह भी कुछ नहीं था न यहीं था न डिली रूटीन दिखाना तो वैसे नॉर्मल आप लोग रहे नहीं हो इसलिए इसके उपर रियक्शन आते हैं इसलिए इसके उपर बातें आ रहे हैं ठीक है अब जो है आप लोगों के पास एक ही कंटेंट है जिसका नाम है चिंटू उसके बाद चिंटू जो है चांदपूर जाएगा फिर वो जुटी के लिए कंटेंटू बनेगा तो सारा चकर जो है वो चिंटू का है तीक है तो यहीं वो बाते हैं सब लोगों के सामने हैं एक प्रफेसर की बीबी जो एजुकेटिड हैं खुद को एजुकेटिड कहती ह हैं लेकिन वो दूसरों की इंसल्ट करने में बिल्कुल भी जरासा भी हिच की चाती नहीं है यह कहते हुए अपनी ही बेस फ्रेंड को कि तुम भी तो भाग गई थी ना मना करने पर यह चीज़ें ऐसी ओपनली सब लोगों के सामने खुदी लेकर आ रहे हैं उसके बाद कह जाता है कि बहुत अच्छे प्यारे प्यारी सी बाते करी हुई हैं कמřile मेरी पोस्त पर सब्ञें हैं हैं आपस में जो लोग मिस्स कर रहे हैं लोगों के नहीं सकते हो तो निया चैनल मेरा इंडियन कने करने कर लें मैं वह बोग आप्agan करती हूं लेकि लाइफ जो है हिंदी में मैं वहीं पर आऊंगी आपको नौटिफकेशन मिल जाए इसके लिए आपको जो है वो चैनल सब्सक्राइब करना होगा विद बैल आइकन बटन के साथ तो चलिए मिलती हूं कल एक अच्छी सी वीडियो के साथ अपने ध्यान रखें क्योंकि आप हो तो हम हैं